Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे आपके पर्सन की थॉट्स आज क्या हैं, उनकी करंट थॉट्स क्या सोच रहे हैं। सो, ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल टाइमलेस है। देखते हैं कि आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं, उनकी थॉट्स। हमारे पास है ace of wands, five of wands, king of wands, ace of swords. दो एसेस आ गए हैं हमारे पास। सो, यहाँ पे एरीज बहुत स्ट्रॉन्ग है, एक्वेरियस बहुत स्ट्रॉन्ग है, Libra, ten of swords and then ace of pentacles. Bottom पर है हमारे पास द टावर। सो तीन एसेस आ गए हैं हमारे पास इस रीडिंग में। <clears throat> एक्सक्यूज़ मी। सो तीन एसेस का मतलब ये है कि ये इंसान आपके साथ एक नया स्टार्ट चाहते हैं, और वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर कोई ब्रेकअप सिचुएशन है, या फिर आप यूँ कह लीजिए कि आपके कनेक्शन का एक टर्निंग पॉइंट आ चुका है। टर्निंग पॉइंट कैसे आया है, यानी कुछ फाइट हुई है, कोई बहस हुई है जिसमें आपने बहुत क्लियरली अपना पॉइंट ऑफ व्यू अपने पार्टनर के सामने रख दिया है। मे बी ये इंसान सरफेस लेवल पर आपके साथ रहते थे और फ्लर्ट करते थे और इस तरह से आपसे कनेक्ट करते थे, बट आप जब भी उनको कन्फ्रंट करते थे डीपर फीलिंग्स को लेकर तो वो कन्फ्रंट नहीं करते थे, वो मजाक में बात टाल देते थे, सीरियस नहीं हो रहे थे। तो आपकी उनके साथ एक सीरियस फाइट हुई है जिसमें आपने उनको बोला है कि अगर तो आपके दिल में मेरे लिए सच्चा प्यार है तो आप मेरे साथ चलें या मेरे लिए कोई एफर्ट करें जो मुझे नज़र आए कि ये इंसान मुझसे हकीकत में प्यार करता है। कुछ इस तरह से आपने उनसे बोला है। एंड I feel कि आपके पर्सन को रियलाइजेशन हुई है कि अब उनको सीरियसली आगे बढ़ना होगा, अब यहाँ पर मजाक नहीं चलेगा, अब बात बहुत आगे बढ़ चुकी है, अब उन्हें कोई सीरियस बात करनी होगी या कोई एफर्ट सीरियस करनी होगी जिससे आपको उन पर यकीन आ जाएगा। सो बेसिकली आपको ऐसा फील हो रहा था कि ये इंसान सिर्फ आपका टाइम वेस्ट कर रहे हैं और आपके साथ फ्लर्ट कर रहे हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये इंसान प्रूव करना चाहते हैं अपना प्यार किसी ना किसी तरह, चाहे एफर्ट छोटी हो बट प्रूव करना चाहते हैं। एंड आई ऑल्सो फील कि आपको क्लैरिटी देना चाहते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये इंसान ये सोच रहे हैं कि वो आपसे कम्युनिकेट करेंगे, मतलब वो आपसे ये कहेंगे कि मुझे तुमसे वाकई में प्यार है, मैं चीज़ों को जानबूझकर लाइट रखता हूँ या रखती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा सीरियस बातों में उलझना पसंद नहीं है, तुम्हें परेशान करना भी पसंद नहीं है, वक्त आने पर मेरी सच्चाई का तुम्हें पता चल जाएगा। जब प्रैक्टिकली हमारा वक्त आएगा ना तो तुम्हें पता चल जाएगा कि मुझे तुमसे प्यार है या नहीं है, तुम्हें पता चल जाएगा कि मैं तुम्हारे साथ हूँ या नहीं हूँ। बट एक बात तुम समझ लो कि मैंने तुम्हारा टाइम वेस्ट नहीं करना है, तुम्हारा टाइम वेस्ट करने के लिए मैं तुम्हारी ज़िंदगी में नहीं हूँ। मुझे लगता है कि एग्जैक्टली ये इंसान आपसे इस तरह की बात करेंगे।
और वो मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि ये जो हमारे पास दो एसेज हैं, फिर उसके साथ एस ऑफ पेंटिकल्स भी है जो कि एक रियल ऑफ़र होती है। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये सब कुछ ऐसे अचानक होगा और जो बातें वो आपसे कहेंगे आप ख़ुद भी हैरान हो जाएंगे क्योंकि आपने एक्सपेक्ट नहीं किया। मुझे ऐसा भी लग रहा है कि शायद लाइफ में पहली दफ़ा जब से आपका उनके साथ कनेक्शन है तब से पहली दफ़ा ये इंसान इस तरह आपके साथ ओपन अप होंगे इस कनेक्शन के स्टेटस के बारे में, क्योंकि आप में से कुछ लोग तो हमेशा से कंफ्यूज रहे हैं कि आखिर हमारे इस कनेक्शन का स्टेटस क्या है, आखिर हम जा कहाँ रहे हैं, क्या यहाँ पर कुछ सीरियस होगा, क्या ये इंसान वाकई मेरा है, क्या इसने मुझसे शादी करनी है फ्यूचर में जाकर, या शादी नहीं भी तो क्या ये लॉन्ग टर्म के लिए है या कोई और लो, लोग भी हैं इसकी ज़िंदगी में, और ऑप्शंस को एंटरटेन तो नहीं कर रहा ये इंसान, राइट। ये चीज़ें आपके जहन में थीं, आपके मन में डाउट्स थे, इनसिक्योरिटीज़ थीं, और इसलिए भी क्योंकि ये इंसान शायद बहुत हैंडसम है या बहुत ब्यूटीफुल है, बहुत एक करिश्मा है, उनकी पर्सनैलिटी बड़ी ज़बरदस्त है, लोग उनसे जुड़ना चाहते हैं। आपको लगता होगा, एक डाउट आता ही है इंसान के जहन में कि शायद ये इसी तरह फ्लर्ट करता है लोगों के साथ या करती है, राइट। तो इस तरह आपके अंदर इनसिक्योरिटीज़ थीं जो आपके पर्सन अंडरस्टैंड अब कर रहे हैं और वो आपको क्लैरिटी देंगे, आपके मन में जो डाउट्स हैं उनको क्लियर करेंगे, जो भी आपके कह लें कि कंसर्न्स हैं उनके ऊपर वो आपसे ज़रूर बात करेंगे। ये बड़ा सडन होगा, बड़ा अनएक्सपेक्टेड होगा और आप हैरान हो जाएंगे कि इस इंसान के मुंह से मैं ये सुनूंगी फाइनली, मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये इंसान आपसे कम्युनिकेट करेंगे क्लियरली, आपको यकीन दिलाने की कोशिश करेंगे और फिर आखिर में ये भी कहेंगे कि बाकी तुम्हारी मर्ज़ी है कि तुमने मेरे साथ चलना है या नहीं, मैं ज़बरदस्ती कभी नहीं करूँगा तुम्हारे साथ, तुम समझदार हो, ठीक है, तुम खुद देखो चीज़ों को और ये मेरी हकीकत है, चलना है मुझे तुम्हारे साथ, इंटरेस्टेड हूँ मैं, प्यार भी है मुझे, आ, तो बाकी तुम्हारी मर्ज़ी है, वक्त के साथ तुम्हें पता चल जाएगा मेरे बारे में। सो इस तरह की कुछ बातें ये इंसान आपसे करेंगे। सो फ्रेंड्स, ये थी आपकी quick energy update. कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे आपने बताना है कमेंट सेक्शन में। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, love you lots, bye bye.